सुप्रभात बच्चों, पिछली कक्षा में हम अलंकार के बारे में पढ़ रहे थे। अलंकार में हमने शब्दालंकार के बारे में जाना था। आज हम अर्थालंकार और उसके भेद के बारे में जानेंगे। अर्थालंकार में सबसे पहला अलंकार है उपमा अलंकार, जहाँ दो वस्तुओं या व्यक्तियों में अंतर होते हुए भी उनकी आकृति एवं गुण की समानता की जाए, वहाँ उपमा अलंकार होता है। उदाहरण देख लेते हैं। पीपल पात सरिस मंडोला। यहाँ पीपल के पत्ते और मन की समानता की गई है कि दोनों एक जैसे ही डोलते हैं, अर्थात मन की चंचलता की समानता पीपल के पत्ते के डोलने से की गई है, जबकि पीपल का पत्ता और मन दोनों ही अलग चीजें हैं। अतः यहाँ उपमा अलंकार है। अब दूसरा अलंकार देखते हैं, रूपक अलंकार। जहाँ उपमेय में उपमान का अभेद रूप से आरोप किया गया हो, वहाँ रूपक अलंकार होता है। अब प्रश्न उठता है कि उपमेय और उपमान किसे कहते हैं? तो उपमेय जिसकी तुलना की जाती है उसे उपमेय कहते हैं और जिससे तुलना की जाती है उसे उपमान कहते हैं। जो शब्द तुलना करने के लिए प्रयोग किया गया है उसे वाचक कहते हैं और जिस चीज की तुलना की जाए वो समान अर्थ होता है। इसे हम एक उदाहरण के द्वारा समझेंगे। मान लीजिए कि सीता जी के मुख की तुलना यदि हम चांद से करते हैं तो सीता जी हो गई उपमेय और सीता जी की तुलना हम किससे कर रहे हैं? चांद से। तो चांद यहाँ क्या हो जाएगा? उपमान। और किस चीज की तुलना हो रही है? तो उनकी सुंदरता की। तो सुंदरता यहाँ हो जाएगा समान धर्म। और जिस शब्द का प्रयोग करके हम तुलना करते हैं वह हो गया वाचक। अब रूपक अलंकार का एक उदाहरण देखते हैं। चरण कमल बंदो हरिराई। यहाँ भगवान के चरण अर्थात पैरों को अभेद रूप से अर्थात बिना कोई अंतर किए कमल कहा गया है, अतः यहाँ रूपक अलंकार है। अब हम देखते हैं उत्प्रेक्षा अलंकार। जहाँ उपमेय में उपमान की संभावना प्रकट की जाए वहाँ उत्प्रेक्षा अलंकार होता है। जैसे उस काल मारे क्रोध के तनु कांपने उनका लगा, मानो हवा के जोर से सोता हुआ सागर जगा। यहाँ क्या है कि कवि कह रहे हैं कि जब अर्जुन को क्रोध आया तो क्रोध से उनका शरीर कांपने लगा। ऐसा माना जा सकता है कि हवा के ताकत से सागर की बहुत बड़ी बड़ी लहरें उठने लगी, ऐसा संभव नहीं है। लेकिन फिर भी कवि ने अर्जुन के क्रोध से सागर के उठने की संभावना प्रकट की है। अतः यहाँ उत्प्रेक्षा अलंकार होगा। और इसे पहचानने का एक और आसान तरीका है कि कविता की पंक्तियों में मानो, मनु, मनहु, जानो, जनु, जन्हु इत्यादि शब्दों का प्रयोग किया जाता है। अब हम देखेंगे अतिशयोक्ति अलंकार। जब लोक सीमा का अतिक्रमण करके किसी बात को बहुत ही ज़्यादा बढ़ा चढ़ाकर कहा जाए तो वहाँ अतिशयोक्ति अलंकार होता है। जैसे, पानी परात को हाथ छुओ नहीं, नैनन के जल सो पग धोए। क्या कह रहे हैं कवि? कि जब सुदामा जी श्री कृष्ण से मिलने आते हैं तो श्री कृष्ण उनके पैरों को धोने के लिए परात में जल मंगवाते हैं और उससे उनके पैर धोते हैं। लेकिन इन पंक्तियों में कवि ने कहा है कि श्री कृष्ण ने परात के पानी को छुआ भी नहीं और अपने आंसुओं से सुदामा जी के पैरों को धोया। यहाँ एक छोटी सी बात को बहुत ज़्यादा बढ़ा चढ़ा कर कहा गया है, अतः यह अतिशयोक्ति अलंकार होगा। तो बच्चों, ये थे अर्थालंकार के कुछ रूप, बाकी रूप हम अगली कक्षा में जानेंगे। धन्यवाद।